तो hello gamer, it is me Cellzo और internet cafe simulator के एक और एक एपिसोड में आप सभी का स्वागत है। फिलहाल भाई यहाँ पर सुबह हो चुकी है और आज हम काफ़ी जल्दी उठ चुके हैं। एक मिनट में देख लूँ टाइम कितना हो गया है। अरे बाप रे बाप भाई यहाँ पर तो नौ बज चुके हैं, मतलब हम काफ़ी ज़्यादा लेट हो गए। तो चलो कोई बात नहीं भाई, यहाँ पर हम फटाफट से तैयार हो जाते हैं अपने काम के लिए। तो देखते हैं फ्रिज में क्या क्या खाने को रखा हुआ है। वैसे भूख मुझे कुछ खास लग नहीं रही, तो मेरे ख्याल से एक मिनट यहाँ ब्रेड ले आया था कल मैं, हाँ ये ब्रेड खा लेते हैं। और ठीक है भाई, पेट पूजा हमारी हो चुकी है, अब हमें काम करना है। और काम पे जाने से पहले भाई यहाँ पर हम थोड़ा आपको रूम टूर दिखाते हैं अपना। काफ़ी ज़्यादा लोग मुझे बोल रहे थे भाई अपने घर का रूम टूर तो दिखाओ, तो ये लो भाई, ये है मेरा किचन जहाँ पर मैं बनाता हूँ टंगरी कबाब, मज़े से खाता हूँ। इधर बैठ के डाइनिंग टेबल में कुर्सियाँ कुछ ज़्यादा रखी हुई है, मैं अकेला रहता हूँ, पर चलो कोई बात नहीं, जब मेरे यहाँ पर शादी वगैरह हो जाएगी तो यहाँ पर बच्चे वगैरह हो जाएंगे तो ये चेयर काम आ जाएगी। फिलहाल भाई यहाँ पर ये मेरा किचन वगैरह मैंने आपको दिखा दिया। ये है सबसे ज़्यादा मेरा मेन रूम जो है मेरा ऑफिस रूम, ठीक है। यहाँ पर जब कभी बाहर बारिश हो रही तो मैं यहाँ बैठ के अपना काम वगैरह कर लेता हूँ, ऑफिस का जितना भी रहता है। और बस यही है, छोटा सा ऑफिस है। और हाँ एक और एक चीज़ मेरे पास है यहाँ पर बढ़िया सा गिटार जिसमें मैं बढ़िया बढ़िया गाने बजाता हूँ, लेकिन फिलहाल अभी मेरे पास टाइम नहीं है तो आपको गाना बाद में सुनाऊंगा। और ये वाला डोर तो हमारा बंद ही रहता है, पता नहीं क्यों। और ये है हमारा बाथरूम जहाँ पर भाई मैं फ्रेश वगैरह होता हूँ, नहाता धोता हूँ और यहीं से भाई मैं बढ़िया बढ़िया आइडिया लेके आता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर मैं काफ़ी टाइम बिताता हूँ, तभी इतने खतरनाक खतरनाक आइडिया मेरे दिमाग में घूमते रहते। तो यही था मेरा यहाँ पर रूम टूर। ज़्यादा बड़ा रूम नहीं है लेकिन जितना भी है बढ़िया है। तो अभी फ़िलहाल भाई यहाँ पर हम काफ़ी ज़्यादा लेट हो चुके हैं रूम टूर के चक्कर में। तो अभी हम यहाँ पर जाने वाले अपने शॉप की तरफ और आज हम कुछ नया काम करेंगे, कुछ बहुत ही अलग काम करेंगे जिससे भाई हम काफ़ी ज़्यादा अमीर हो जाएंगे। मतलब भाई यहाँ पर हम सबसे पहले तो आर्केड गेम्स लेके आएंगे अपनी शॉप के लिए, और एक नहीं दो नहीं तीन नहीं काफ़ी ज़्यादा आर्केड गेम्स लेके आएंगे जिससे हमारी दुकान की कमाई भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगी। लेकिन एक मिनट भाई, आज ये क्या क्या बेचने में लगा हुआ है, ये वुड चेयर कौन लेगा भाई? ओ एक मिनट भाई, यहाँ पर तो पी एस थ्री और एक ए सी भी है। अरे कहाँ फंस गया मैं, एक मिनट। तो भाई यहाँ पर पी एस थ्री और एक ए सी भी है। यार ए सी तो मुझे चाहिए था क्योंकि यहाँ पर हम एक नई चीज़ करने वाले हैं, उसके लिए हमको ए सी की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी। तो इसको हम बाय कर लेते हैं, ठीक है भाई। ए सी तो हमने बाय कर लिया है। और यहाँ पर आज हम एक मिनट, ये चोर क्या कर रहा है, एक मिनट रुक जाओ, इसको थोड़ा मज़ा चखाया जाए। इसको इधर फेंको और अंदर से मैं बैट लेके आता हूँ। एक मिनट रुक जाओ, इसको थोड़ा मज़ा चखा जाए, नहीं तो भाई यहाँ पर चोरी चकारी करने लग जाएगा। एक मिनट, मेरा बैट किधर गया? ये रहा मेरा बेसबॉल बैट, चोर किधर गया अब? तो भाई वो देखो इतनी तेज भाग रहा है ये ये ले भाई, मुड़ के मत दिखाई दियो यहाँ पर। पता नहीं भाई यहाँ पर क्या करने आता रहता है, चोरी चकारी करने आता रहता है, इसे और कोई काम ही नहीं है। ठीक है भाई, यहाँ पर चोर को तो हमने निपटा दिया, लेकिन यहाँ पर गंदगी कितनी ज़्यादा है यार।
कल इतनी सफाई करके गया था और आज देखो कितनी ज़्यादा गंदगी हो चुकी है। तो हाँ, यहाँ पर भाई हमने एसी वगैरह क्यों लिया है मैं आपको बता देता हूँ। तो गाइस आज हम यहाँ पर माइनर लेने वाले हैं और आप सबको पता ही है कि माइनर कितनी ज़्यादा हीट छोड़ते हैं, तो माइनर वगैरह को ठंडा करने के लिए एसी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसलिए भाई यहाँ पर मैंने सेकंड हैंड एसी बाय कर लिया, लेकिन ये काम एकदम मस्त करेगा। तो इसको यहाँ पर लगा देते हैं। ठीक है भाई, लगा दिया। वैसे भाई अगर आपने मेरी एक वीडियो देखी नहीं तो मैं आपको बता देता हूँ, वो वीडियो जाके देखो भाई, उसमें मैंने ना एक माइनर नहीं, दो माइनर नहीं, सौ दो सौ माइनर लेके आया हूँ। और भाई पूरे रूम पे मैंने माइनर ही माइनर लगा दिए और वो जो रूम था ना इतना ज़्यादा खतरनाक लग रहा था कि आप सोच भी नहीं सकते, मतलब आपका दिमाग फट जाएगा अगर आप वाली वीडियो देख लोगे तो। अभी आप देख लो जाके भाई, आई बटन में अभी आपको शो हो रहा, जाके एक बारी प्लीज़ जाके चेक करो उस वीडियो को कि उसमें भाई मैंने पूरे रूम में ना माइनर ही माइनर बिछा के रखे हुए थे और उनसे जो मेरी कमाई थी वो इतनी ज़्यादा थी, इतनी ज़्यादा थी, मैं आपको क्या बताऊँ। आप ये लगा लो कि मैं भाई एक दिन में ना एक लाख डॉलर कमाता था, इतने ज़्यादा मैंने माइनर लगाए थे और भाई मज़ा आ गया था। तो अगर आपने वाली वीडियो नहीं देखी है तो आई बटन में शो हो रहा है, जाके भाई देखो, बस एक बार देख लो, उसके बाद आपको कैसा लगता है भाई आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, ठीक है। अगर आप माइनर के शौकीन हो ना तो भाई वो वीडियो अगर आपने नहीं देखी तो आपका जीना दुश्वार है भाई, मत जियो उस दुनिया में, ठीक है। तो <laughs> मजाक कर रहा हूँ, वीडियो जाके देखो, बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। फिलहाल भाई यहाँ पर हम साफ सफाई कर रहे हैं और गंद काफ़ी ज़्यादा मचाया हुआ है, पता नहीं कहाँ से इतना गंद आता है यार एक दिन के अंदर अंदर। और इसमें भी हम वही करने वाले हैं भाई, ढेर सारे माइनर लेके आने वाले हैं और मैं सेकंड फ्लोर में ना माइनर ही माइनर बिछाने वाला हूँ। आपको पता ही है माइनर से इतनी ज़्यादा कमाई होती है कि आप सोच भी नहीं सकते। मतलब यहाँ पर जो मैं गेम वगैरह खिलाता हूँ ना लोगों को, उससे भी मुझे इतनी कमाई नहीं होगी जितने मुझे यहाँ पर माइनर से होगी। लेकिन सोचने की बात यह है कि माइनर कितने ज़्यादा लेके आने और कहाँ से लेके आने हैं। जी दोस्तों, मुझे बिल्कुल भी नहीं पता कि यहाँ पर माइनर देता कौन है, कहाँ पर मिलते हैं, मुझे बिल्कुल भी नहीं पता है, क्योंकि मैं यहाँ पर ज़्यादा घूमा नहीं उस जगह में। मैंने बस अपनी दुकान, दुकान से घर, इससे ज़्यादा मैंने यहाँ पर कुछ देखा ही नहीं है। तो यहाँ पर हमको ये भी देखना है कि माइनर की दुकान कहाँ पर है और वो हमें कितने माइनर दे सकता है, ठीक है। तो सफाई का काम खत्म होता ही यहाँ पर हम दुकान को खोल लेंगे और थोड़ी देर तक इसको चलाएंगे, ठीक है। थोड़े बहुत पैसे जमा करेंगे और उसके बाद यहाँ पर जाएंगे माइनर लेने के लिए। लेकिन भाई यहाँ पर मुझे ये नहीं पता कि माइनर की दुकान किधर है, तो पहले तो भाई हमको दुकान को ढूंढना पड़ेगा और उसके बाद देखना पड़ेगा कि माइनर का प्राइस क्या चल रहा है। फिलहाल अभी मेरे पास पैसों की कमी तो बिल्कुल भी नहीं है, सोलह हज़ार डॉलर हमारे पास पड़े हुए हैं, तो मेरे ख्याल से इतने पैसे काफ़ी होंगे माइनर वगैरह लेने के लिए। और उसके बाद भाई मैं सोच रहा हूँ ना, माइनर वगैरह लेने से पहले हम यहाँ पर आर्केड मशीन लेते हैं और उसके बाद भाई यहाँ पर हम जाएंगे माइनर की शॉप में, ताकि वहाँ से हम माइनर वगैरह ले सके।
लेकिन भाई यहाँ पर ना मैं सोचा जो आर्केड मशीन हम लेते हैं ना, कम से कम भाई यार पाँच सात तो आर्केड मशीन लेंगे लेंगे, क्योंकि यार अगर आप देखोगे तो यहाँ पर जो मेरी दुकान है ना काफ़ी खुली खुली दुकान है, तो इन सबको भरने के लिए ना हमको आर्केड मशीन की लोड होगी। यहाँ पर हम कोई नया सेटअप अगर हो सकेगा बनाएंगे, नहीं तो हम नहीं बनाएंगे, क्योंकि आपको पता ही है वैसे हमारे पास यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा सेटअप है और ये सेटअप इतनी जल्दी ख़राब होता है क्योंकि यहाँ पर इतनी जगह ही नहीं है। मतलब भाई यहाँ पर अगर मैं सेटअप बना भी लूँगा ना तो वो इतने ज़्यादा हो जाएंगे ना कि लोगों को चलने की जगह नहीं मिलेगी, और जब चलने की जगह नहीं मिलेगी तो वो सेटअप के ऊपर चढ़ के जाएंगे और सेटअप यहाँ वहाँ हिला देंगे ना, तो भाई यहाँ पर सेटअप बहुत जल्दी ख़राब हो जाएंगे और मुझे बार बार उनको सेट करना पड़ेगा। तो इस मुसीबत से बचने के लिए हम आर्केड मशीन को लेके आते हैं, क्योंकि ये हिलते डुलते नहीं है। एक मिनट भाई, बाहर की तरफ फिर से चोर आ गया है। एक मिनट उसको ज़रा थोड़ा पेल के आते हैं। शॉप को भी ऑन कर दिया, ठीक है, और इसको थोड़ा पेलते हैं। ये बार बार यहाँ क्या करने आता है, इतनी बारी मैं इसको मारता हूँ इसकी अकल ठिकाने नहीं आती है। तो गाइस यहाँ पर हमने शॉप वगैरह ओपन कर दिया, अब धीरे धीरे यहाँ पर कस्टमर आने शुरू हो जाएंगे। फिलहाल भाई यहाँ पर अपने कुर्सी में बैठ के देखते हैं कि आज हमें यहाँ पर कोई बिल वगैरह तो नहीं देना। तो फटाफट से इसको ऑन करते हैं, इतना ऑन होने में टाइम लग रहा है, हम थोड़ा बाहर देख लेते हैं कि यहाँ पर चोर दोबारा से नहीं आ जाए। हालांकि बॉडीगार्ड तो मैंने रखा हुआ है, लेकिन तब भी कोई भरोसा नहीं है। और ये हमारे पहले कस्टमर है जो यहाँ पर आए और बहुत ज़्यादा खुश है लगता है। ओ भाई इतने सारे कस्टमर एक साथ, लगता है भाई यहाँ पर ये पूरी गैंग बना के आए। चलो कोई बात नहीं, हमको ही फायदा होने वाला है। लेकिन एक मिनट भाई, यहाँ पर ये होमलेस बंदा यहाँ क्यों घूम रहा है भाई? यहाँ पर ना ये देखो यार, सारा सामान इधर उधर करके जाता है, लेकिन यहाँ पर ये कुछ भी नहीं खरीदता है। मतलब ना ही कोई गेम वगैरह खरीदता है और ना ही कुछ करता है, बस ये यहाँ पर यहाँ वहाँ घूमता रहता है और सारा सेटअप बिगाड़ता है। ये देख लो भाई, इसने देखो यहाँ पर ये सेटअप बिगाड़ के चला गया। कभी कभी तो मेरा मन करता है ना इसको मैं बैट से मारूं यार। ये चुपचाप यहाँ पर आता है, ठीक है, शैतानी वगैरह करके भाग जाता है। मेरा इसको मारने का मन नहीं करता, लेकिन इसकी हरकत देखो भाई, यहाँ पर इसने सेटअप को बिगाड़ दिया है और मेरे को खुद से इसको सेटअप करना पड़ता है। हालांकि यहाँ पर चोरी चकारी तो नहीं करता, लेकिन यहाँ पर सेटअप बिगाड़ता है तो मेरा बहुत दिमाग ख़राब होता है। एक तो ये मेरा दिमाग ख़राब करता है, दूसरा वो चोर, इतना मारता हूँ उसको मैं बैट से, तब भी यहाँ पर भाई मार खाने के लिए आ जाता है। और यहाँ पर भाई हम कुछ मशीन वगैरह खरीदते हैं यार, ठीक है, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, हमें यार यहाँ पर जाना भी है माइनर लेने के लिए। तो देखते हैं यहाँ पर आज हम क्या करेंगे। सबसे पहले तो भाई आर्केड मशीन बाय करते हैं और सबसे महंगी महंगी बाय करेंगे, ठीक है। अभी फिलहाल हमारे पास सत्रह हज़ार डॉलर हो भी गए थे भाई, क्या बात है, हम तो भाई बहुत तेज़ी से पैसा छाप रहे हैं। और ये आर्केड मशीन आने के बाद ना हम और पैसे छापेंगे, देखना बहुत ज़्यादा अमीर हो जाएंगे। लेकिन मेन अमीर जो हम होंगे वो होंगे माइनर लेने के बाद। तो यहाँ पर भाई हमने आर्केड मशीन का तो भाई जो था कर लिया ऑर्डर, ठीक है, थोड़ी देर बाद वो यहाँ पर आ जाएगा, लेकिन उसको सेट कहाँ करेंगे भाई?
तो मैं सोच रहा हूँ ना इसको दूसरी साइड सेट करेंगे और देखते भाई यहाँ पर कोई सेटअप ख़राब तो नहीं है। अरे भाई ये वाला सेटअप किसने ख़राब कर दिया, अभी तो सेट करके गया था। एक तो भाई यहाँ पर ना ये वाला सेटअप बहुत ज़्यादा ख़राब होता है, मतलब इतना ज़्यादा सेटअप ख़राब होता है ये वाला कि आप पूछो ही मत। मतलब भाई यहाँ पर 10 से 15 मिनट बाद यार ये सेटअप हमेशा ख़राब ही मिलता है। जब भी मैं आके चेक करता हूँ ना सिस्टम का, कभी सीपीयू हिल जाता है, कभी कुछ हिल जाता है। मतलब भाई यार 15-15 मिनट बाद मुझे आके चेक करना पड़ता है कि सिस्टम ख़राब है कि क्या है। फिलहाल भाई यहाँ पर अभी तो मेरे सारे के सारे सिस्टम सही चल रहे हैं, एकदम फर्स्ट क्लास चल रहे हैं। तो अभी तो भाई यहाँ पर सबको फर्स्ट क्लास चल रहा है। तो एक बार यार यहाँ पर हम चेक कर लेते हैं कि हमारा ऑर्डर अभी तक क्यों नहीं आया यार। ओ भाई यहाँ पर ऑर्डर आ चुका है, तो इनको हम फटाफट से लगाना शुरू करते हैं। लेकिन उससे पहले भाई यहाँ पर हम बिटकॉइन के प्राइस चेक कर लेते हैं कि अभी क्या चल रहा है, क्योंकि उसके बाद हमको यहाँ पर बिटकॉइन वगैरह लेने के लिए जाना पड़ेगा। तो क्रिप्टो करेंसी की वेबसाइट खोल ली हमने और बिटकॉइन का प्राइस तो अभी बहुत ज़्यादा चल रहा है, छब्बीस हज़ार डॉलर। भाई ये बहुत ज़्यादा है, मतलब एक बिटकॉइन की प्राइस यहाँ पर छब्बीस हज़ार डॉलर है। और अगर आपके पास यहाँ पर ये दस होएंगे ना तो आपके पास पूरे दो लाख साठ हज़ार डॉलर हो जाएंगे और बहुत ज़्यादा है। फिलहाल भाई अभी मेरे पास यहाँ पर कम से कम पाँच बिटकॉइन है, पाँच बिटकॉइन है, तो मेरे पास यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा पैसा है। छब्बीस हज़ार डॉलर प्राइस चल रहा है। देखते भाई यहाँ पर ये रात तक कितना प्राइस बढ़ जाता है, ठीक है बढ़ जाएगा तो बहुत बढ़िया हो जाएगा। तो फटाफट से आर्केड मशीन को लगाना शुरू करते हैं। तो मैं सोच रहा हूँ ना इसको हम कुछ इस तरीके से लगाए कि ये ज़्यादा जगह ना ले। अगर यहाँ पर ज़्यादा हम लगाएंगे ना तो कस्टमरों को आने जाने में बहुत ज़्यादा दिक्कतें आएगी और इसके चक्कर में मेरा सारा का सारा सेटअप है ना वो ख़राब हो जाएगा, और ये मैं चाहता नहीं हूँ। ठीक है भाई एक को लगा दिया, कितना बढ़िया लग रहा है ना, इसका रंग मुझे बहुत पसंद आया। और देखते हैं यहाँ पर कौन कौन से रंग के हमने मंगाया है आर्केड मशीन। महंगे वाले तो भाई ये देखो भाई ये महंगे वाला है, कितना ज़्यादा बढ़िया लग रहा है। कस्टमर तो इसे भाई खेलने के लिए पागल ही हो जाएगा। तो इसको भी यहाँ पर रख देते हैं, एक मिनट घुमा के रखते हैं। तो ज़्यादा नहीं हम यहाँ पर सामान ले सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर ना ज़्यादा सामान लेने का यही दिक्कत है कि सिस्टम हिला के भाग जाते हैं और मुझे बार बार सेट करना पड़ता है। तो अभी तो फ़िलहाल ये भाई दो सेट कर दिए हमने, और यहाँ पर दो और मंगाए थे कि तीन मंगाए थे, मेरे को तो याद भी नहीं है यार कि कितने मंगाए थे मैंने। तो तीन मंगाए थे और पांच हमने यहाँ पर आर्केड मशीन मंगाए। और ये वाला भी बढ़िया है यार, ये वाला भी इतना बुरा नहीं है, ये भी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। तो इसको भी यहाँ पर लगा देते हैं। तो एक मिनट इसको सेट करते हैं। ठीक है भाई ये सब लगाने के बाद ना भाई हम यहाँ पर थोड़ा वेट करेंगे, कस्टमर जब चाहना शुरू हो जाएंगे ना उसके बाद मैं सोच रहा हूँ यहाँ पर रात को ही चलते हैं यार, क्योंकि अभी हम यहाँ पर कमाई कर लेते हैं जितनी कर सकते हैं। आपको पता ही है पैसों की कमी तो हमारे पास कितनी ज़्यादा है। अब हमारे पास यहाँ पर ना खाली पचहत्तर हज़ार डॉलर पड़े हुए, इतने कम। जब शुरुआत में हम आए थे तो सोलह हज़ार कुछ थे, और अब देखो आठ हज़ार डॉलर कुछ है, तो आधा हो गया पैसा हमारे पास, क्योंकि यहाँ पर हमने सामान काफ़ी ज़्यादा बाय कर लिया है। तो यहाँ पर हम थोड़ी देर के लिए अपनी दुकान को पूरा खोलेंगे ताकि यहाँ पर जितने भी कस्टमर आएंगे उनसे यहाँ पर हमको कमाई वगैरह थोड़ी ज़्यादा हो जाए, क्योंकि आज तो हमें बिटकॉइन भी लेने, और मैं आपको बता दूँ भाई बिटकॉइन ना बहुत ज़्यादा महंगे मिलते हैं, तो यहाँ पर हमारे पास पैसे होने तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो मेरे ख्याल से अभी के लिए इतना सामान काफ़ी है, लेकिन बाद में हम यहाँ पर ना और आर्केड मशीन लेके आएंगे। और यहाँ पर कुछ सेटअप ऐसे भी है जो मुझे यहाँ पर अभी कंप्लीट करने हैं, जैसे लग्जरी सेटअप हो गया, वो अभी तक भाई मेरे एक दो सेटअप इनकम्प्लीट है तो उसको भी कंप्लीट करेंगे। और उसके बाद यहाँ पर हमारी दुकान का सारा काम कंप्लीट हो जाएगा। और माइनिंग वगैरह भी लेनी है तो उसमें भी काफ़ी पैसा बर्बाद होएगा। फिलहाल भाई यहाँ पर अगर आप देखोगे तो हमने भाई यहाँ पर ना दस हज़ार डॉलर बना लिए कुछ ही मिनटों में। मतलब भाई यहाँ पर कुछ ही मिनटों में हमारे पास तीन हज़ार डॉलर तक बन चुके हैं। पहले पचहत्तर या सात हज़ार कुछ था और अब दस हज़ार डॉलर बन चुके हैं। तो कमाई तो काफ़ी धूमधाम से हो रही है हमारी। और फिलहाल भाई यहाँ पर कस्टमर मेरे ख्याल से आने थोड़े कम हो चुके हैं, पता नहीं ऐसा क्यों हो रहा है। एक मिनट में बाहर जाके चेक कर लूँ कि कस्टमर इतने आने कम क्यों हो रहे हैं। आ, नहीं भाई कस्टमर तो आ ही जा रहे हैं, तो मेरे ख्याल से यहाँ पर टाइम थोड़ा ज़्यादा तो नहीं हो गया क्या? एक मिनट टाइम चेक करते हैं। टाइम भी अभी ठीक ठीक ही चल रहा है। बस दो घंटे बाद यहाँ पर हम दुकान को बंद कर देंगे, क्योंकि दो घंटे बाद भाई यहाँ पर सारी दुकानें बंद हो जाती है। फिलहाल भाई यहाँ पर ना हमें कुछ और काम करना है, जैसे कि यहाँ पर हमको भाई अपनी दुकान के लिए कुछ चीज़ें बाय करनी है। सब अरे ये क्या, अरे ऐड वगैरह क्यों आने लगी यार? अच्छा भाई यहाँ पर मुझे ना ऐड के लिए एक पैक लेना पड़ेगा, तो कोई बात नहीं। यहाँ पर हमारा बिल देख लेते पहले क्या आया है। ओ तेरे की भाई यहाँ पर तो दो हज़ार का बिल आया है, कोई बात नहीं वो हम पे कर देते हैं। यहाँ पर भाई हमने एक ऐड की सर्विस को बाय करना पड़ेगा ताकि हमारे कंप्यूटर पे ऐड वगैरह ना आए, ठीक है। किधर गया ऐड? तो यहाँ पर दो सौ नौ डॉलर का मैंने बाय कर लिया है, तो अब हमारे कंप्यूटर में भाई कोई भी ऐड वगैरह नहीं आएगी, ठीक है भाई। यहाँ पर पैसे तो हम लगातार कमाए जा रहे हैं भाई, इतने ज़्यादा पैसे कमा रहे हैं आप सोच भी नहीं सकते। और ये हम और ज़्यादा बढ़ा सकते हैं अगर यहाँ पर हम माइनर वगैरह ले लें। लेकिन भाई यहाँ पर मैं ये भी सोच रहा हूँ कि माइनर ज़्यादा हम लेंगे नहीं, आज थोड़ा हम चेक करके देखते हैं कि माइनर की दुकान कहाँ पर है और कितने का ये एक माइनर देते हैं। उसके हिसाब से भाई यहाँ पर हम धीरे धीरे ना माइनर बहुत ज़्यादा लेने लगेंगे। लेकिन अभी तो फिलहाल हम इतने माइनर नहीं लेने वाले, हम जाके बस देखेंगे कि माइनर कितने में क्या चलता है, क्या रेट है। एक मिनट भाई, अरे भाई यहाँ पर मैंने उसको बेच दिया। अरे मेरे को उसको बेचना नहीं था, गलती से मैंने उसको ऐसे दबाया और भाई अरे यार इसको पहले फेंकना पड़ेगा यार। इसके करके मेरे दो आर्केड मशीन बिक गई मजाक मजाक में। लेकिन इसको मैं पता किस लिए यूज़ करता था, लोगों को खुश करने के लिए। असल में भाई इससे ना आप चीज़ों को बेच सकते हो। अगर आपको कोई भी चीज़ बेचनी है आप बस इसको क्लिक करो, वो चीज़ अपने आप बिक जाएगी। तो ये बहुत ज़्यादा खतरनाक चीज़ है, लेकिन मैं इसको मज़े के लिए यूज़ करता था कस्टमरों को खुश करने के लिए। एक मिनट भाई, ये चोर दोबारा से इधर आ गया क्या? अबे भाई ये तीसरी बार ही आ चुका है यार, इसे कितनी कुटाई खाएगा मेरे हाथों। एक मिनट रुक जाओ, मैं बेसबॉल बैट पकड़ लूँ, किधर गया वो? भाई यार सुबह से आ रहा हूँ, सुबह से मैं उसकी भाई यहाँ पर धनाधन कुटाई कर रहा हूँ, लेकिन वो भागने का नाम ही नहीं लेता।
बड़ा बदतमीज चोर है यार। एक मिनट, यहाँ पर पहले मैं यार थोड़े आर्केड मशीन बाय कर लूँ। मैंने मजाक मजाक में उनको भेज दिया, पर चलो कोई बात नहीं, पैसा ही बहुत है हमारे पास। ओ तेरे के दोबारा से हम पहुंच गए जहाँ से शुरू करा था आठ हज़ार डॉलर में। इतनी मुश्किल से हम पहुँचे दस हज़ार डॉलर तक, लेकिन यहाँ पर मजाक मजाक में मैंने अपनी मशीनों को बेच दिया और दोबारा से वापस से वहीं पर आके जहाँ से शुरू करा था। तो गाइस भाई यहाँ पर आप काफ़ी ज़्यादा रात हो चुकी है और दुकान को बंद करने का वक्त आ चुका है। मतलब यहाँ पर आप एक बजने वाला, ठीक है, एक बज रहे रात के, तो दुकान को फटाफट से बंद करते हैं और यहाँ पर जितनी भी लाइटें वगैरह जल रही है उनको बंद करते हैं। और उसके बाद यहाँ पर हम जाने वाले हैं माइनर की शॉप की तरफ। हालांकि मुझे अभी ये भी नहीं पता माइनर की शॉप किस साइड पड़ती है, तो पहले ढूंढना पड़ेगा। और उसके बाद भाई यहाँ पर देखते हैं माइनर कितने रुपए में हमको देता है, ठीक है। तो जितने भी यहाँ पर लाइटें वगैरह वो हम बंद कर देते हैं ताकि बिजली का किराया थोड़ा हमारा बच सके, ठीक है। हालांकि इतनी बड़ी हमारी दुकान है, लेकिन हम यहाँ पर बिजली के किराए से डरते हैं क्योंकि आपको पता ही है भाई कभी-कभी बिजली का बिल अगर एक दो लाख आ गया ना तो हमारे पास इतने पैसे भी नहीं है। फिलहाल भाई यहाँ पर अगर आप देखोगे तो हमने यहाँ पर कम से कम ग्यारह हज़ार डॉलर बना चुके हैं। ग्यारह हज़ार कह सकते हो या फिर बारह हज़ार डॉलर कह सकते हो। हालांकि भाई यहाँ पर अभी कुछ मिनट पहले मेरे पास आठ हज़ार डॉलर थे और पाँच मिनट के बाद हमारे पास ग्यारह हज़ार डॉलर हो चुके। तो इसका मतलब भाई यहाँ पर हमारी जो कमाई है ना पहले से तो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया हो रही है और कैफ़े हमारा बहुत बढ़िया पैसे कमाई कर रहा है, ठीक है। मतलब बहुत जल्दी हम पैसा छाप रहे, लेकिन इस पैसों का हम और बढ़ा सकते हैं। एक मिनट यार, मैंने आपको कहा था ना ये वाला सेटअप बहुत ज़्यादा गिरता है, पता नहीं क्या बात है, इसको थोड़ा रिपेयर वगैरह करना पड़ेगा, थोड़ा उसको सेट करके रखना पड़ेगा ताकि ये बार बार ना गिरे। आप खुद ही देख लो भाई ये वाला सेटअप कितना ज़्यादा ख़राब होता है और इसके चक्कर में भाई मेरे काफ़ी कस्टमर चले जाते हैं, तो इसको थोड़ा ना मेरे को सेट करके रखना पड़ेगा। मैं सोच रहा हूँ भाई यहाँ पर कुछ दिन में टाइम निकाल के ना पूरी दुकान को दोबारा से भाई सेट करके रखूँ ताकि मेरे सामान जल्दी से ख़राब ना होए। नहीं तो भाई यहाँ पर अगर ये इसी तरीके से गिरते पड़ते रहे ना तो मेरे सामान बहुत जल्दी ख़राब हो जाएंगे। एक मिनट यार, ये सीपीयू दोबारा से ख़राब कैसे हो गया, इसको सेट करके रखते हैं। और इसके बाद यहाँ पर हम जाएंगे माइनर की शॉप की तरफ और देखेंगे भाई माइनर की शॉप वैसे है किधर, कैसे हम सामान ले सकते हो, माइनर को कैसे यूज़ कर सकते हैं। ये भी बहुत बड़ा पंगा होगा कि हम यार उसको लगा सकते हैं, कैसे यूज़ करेंगे, वो सब तो तभी पता लगा जब हम माइनर को लेके आएंगे। तो मेरे ख्याल से लाइट बंद करना भूल गया मैं इसकी, ठीक है भाई ये भाई लाइट बंद होगी। अंदर की मैंने कर दी थी क्या? हाँ कर दी थी, ठीक है। और बस यही लाइट थी ना इधर। और अरे भाई इसकी लाइट तो यार स्विच तो छुप ही गया, मतलब इसकी लाइट मैं बंद नहीं कर सकता हूँ। कोई बात नहीं, हम ये दो लाइट बंद करते, एक को खुला ही छोड़ देते कुछ टाइम के लिए, उसका भी बाद में कुछ ना कुछ तो हल कर ही लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर मेरे ख्याल से सारी की सारी लाइटें बंद कर लिया मैंने, ठीक है। दुकान पूरी तरीके से बंद हो चुकी है और क्लोज का साइन लगा दिया मैंने, ठीक है भाई, बाहर कोई भी सामान नहीं है। तो मेरे ख्याल से भाई यहाँ पर अब हमने पूरी दुकान को बंद कर लिया। तो अब हम चलते हैं अपनी दुकान की तरफ जिसे हमें ढूंढना है, वो है माइनर शॉप। और जाने से पहले थोड़ा पिज़्ज़ा विज़्ज़ा खा लेते हैं, भूख बहुत लग रही है, ठीक है भाई। पिज़्ज़ा विज़्ज़ा खा लिया, भूख वगैरह शांत हो चुकी है। अब एक मिनट, ये चोर यहाँ क्या कर रहा है? ये पूरी जगह घूमता फिरता रहता है क्या?
तो ये क्या दुकान का नाम है, इंडियन रेस्टोरेंट योशी। क्या बात है भाई, सामने हमारे इंडियन रेस्टोरेंट है और मैं कभी गया भी नहीं था। ये क्या है, commission change, no commission change, अब पता नहीं क्या ये। और ये हमारा होटल, ठीक है, मैंने भाई कभी भी टाउन को घूमा नहीं हूँ ढंग से, ठीक है। और एक मिनट, ओ भाई अच्छा, तो ये है माइनर वाला बंदा और ये है हमारा बीटीसी माइनर। एक मिनट भाई, इसके हाथ में तो गन है भाई, इससे ज़्यादा होशियारी करेंगे ना, गन वगैरह ना मार दे हमको। तो भाई सिंपली इसको पैसे देते और ये माइनर ले लेते हैं। 680 का एक माइनर, सस्ता ही है, ज़्यादा महंगा नहीं है, ठीक है। तो हम यहाँ पर मेरे ख्याल से दो तीन माइनर लेंगे आज, ज़्यादा माइनर नहीं लेंगे, ठीक है। ज़्यादा लालच भी बुरी बात है, तो मेरे ख्याल से दो माइनर काफ़ी होंगे तो ठीक है। अब मुझे ये भी नहीं पता इनको यूज़ कैसे करते हैं, तो एक मिनट इसको ज़रा यहाँ पर फेंक देते हैं और दो तीन माइनर लेके आते। वैसे भाई यहाँ पर अगर मैं सौ माइनर लेके आऊँगा ना तो उसमें तो बहुत टाइम लग जाएगा, क्योंकि मुझे एक एक माइनर को अपने हाथ से लेके आना पड़ेगा, तो बहुत टाइम लग जाएगा, ठीक है। लेकिन भाई यहाँ पर जब मैं सारे के सारे माइनर लेके आ जाऊँगा ना अपने शॉप में, मतलब लगभग लगभग सौ या दो सौ माइनर अपनी शॉप में लगाऊंगा ना, तब देखना हमारी कमाई कितनी ज़्यादा हो जाएगी। मतलब इतनी ज़्यादा हो जाएगी ना, आप सोच भी नहीं सकते। मतलब भाई यहाँ पर हम ना हर एक दिन पे ना लखपति बन जाएंगे, इतना पैसा हम कमाएंगे माइनर से। लेकिन माइनिंग करना बहुत ज़्यादा खतरनाक है, क्योंकि यहाँ पर ऐसे साइको जैसे जो लोग हैं ना, चोर वगैरह घूमते रहते हैं और माइनर वगैरह को चोरी करके ले जाते हैं। लेकिन कोई बात नहीं, इनसे बचने के लिए मेरे पास बेसबॉल बैट है, तो इनको सबक सिखाया जाए। किधर गया? अरे कहाँ भाग रहा है भाई, ये ले अपनी खुराक। भाई सुबह से लेके इसको पांच बारी मैं पेल चुका हूँ, लेकिन ये बाज ही नहीं आता है। बार बार आया था मेरी दुकान में चोरी करने के लिए। तो वैसे फटाफट जाते हैं, बस एक आखिरी का माइनर है उसको लेके आते हैं। अगर भाई आपने मेरी पहले की वीडियो नहीं देखी है जिसमें भाई मैंने यहाँ पर दो सौ ज़्यादा माइनर लिए थे, तो आप क्या कर रहे हो दोस्तों, आई बटन में अभी आपको शो रहा, जाके देखो वीडियो को भाई कि हम एक माइनर से कितने ज़्यादा पैसे कमा सकते हैं, ठीक है। उतने पैसे हम ना इस गेम में भी कमाने वाले और मज़ा आने वाला है। एक बात भाई, माइनिंग को जब आप लगाते हो ना अपने रूम में, तो आपका रूम अलग टाइप का लगता है। जैसे कि अभी लगेगा, मैं आपको दिखाऊंगा कि जैसे मैं इसको लगाऊंगा अपने रूम में ना, मेरा रूम लगेगा पूरा टेक्निकल, ठीक है। तो इसको कैसे यूज़ करते हैं मुझे पता नहीं है, यहाँ पर लगा के देखते हैं। ओ ऐसे लगा सकते हैं इसको हम, ठीक है। यहाँ पर इसको लगा देते हैं, ठीक है भाई, यहाँ पर बढ़िया लग रहा है, ठीक है भाई। माइनर लग चुका है और ये कितना ज़्यादा बढ़िया लग रहा है ना, ऐसा लग रहा है ये कोई इलेक्ट्रॉनिक चीज़ है। तो अभी तो ये बंद है और मुझे नहीं पता इसे कैसे ऑन करते हैं, ठीक है। पिछली गेम में तो भाई हमको कोड वगैरह डालना होता था और आपकी माइनिंग शुरू होती थी, लेकिन इसमें नहीं पता इसमें क्या करना है। तो वैसे ज़्यादा मुश्किल तो होता नहीं है इसको स्टार्ट करना, लेकिन तब भी मुझे बिल्कुल भी आइडिया नहीं है कि इस गेम में हम उसको किस तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ठीक है, अभी तो यहाँ पर हमने ज़्यादा माइनर नहीं लिए, खाली दो ही माइनर लिए हुए और अभी ये बंद है। ठीक है, कोई बात नहीं, यहाँ पर बस एक माइनर को लगाते हैं और उसके बाद ये वाला सेटअप हमारा कंप्लीट हो जाएगा। अभी तो यहाँ पर आपको तीन ही माइनर दिख रहे हैं, लेकिन धीरे धीरे देखते जाना है। यहाँ पर हम इतने ज़्यादा माइनर ले लेंगे ना कि वो जो पूरा रूम है ना, पूरा का पूरा रूम माइनर से भर जाएगा। मतलब एक भी जगह आपको ऐसी नहीं दिखेगी खाली सी जहाँ पर माइनर फिट ना हो पाए। ठीक है, आपको हर एक जगह में माइनर माइनर दिखेगा और रूम देखना कितना ज़्यादा बढ़िया लगेगा। और टीवी वगैरह सभी मैं फेंकने वाला हूँ, सेल करने वाला हूँ। हम यहाँ पर माइनर का रूम बनाने वाले। ठीक है भाई, तीनों माइनर लग चुके हैं, तो इसको ऑन कैसे करते हैं, एक मिनट। ओ ठीक है ठीक है भाई, इसको यहाँ से ई दबाना है तो ये ऑन हो जाएगा। तो स्टेटस अभी ओ भाई ऑन हो चुका है पहला माइनर, दूसरे को भी ऑन कर देते हैं, ठीक है, तीसरे को भी ऑन कर देते हैं। और स्पीड भी इनकी मेरे ख्याल से अभी बढ़ रही है तीनों की। ठीक है भाई, तीनों की स्पीड बढ़ चुकी है। तो अब यहाँ पर माइनिंग वगैरह मेरे ख्याल से स्टार्ट हो चुकी है। तो हमको बस जाना और जाके देखना कि यहाँ पर हमारी माइनिंग स्टार्ट हो चुकी है, तो हमारी माइनिंग की स्पीड क्या आ रही है। ठीक है, ये भी देखना बहुत ज़रूरी है कि माइनिंग की स्पीड क्या आ रही है, कितनी तेज़ी से हम माइन को कर रहे हैं। ठीक है भाई, यहाँ पर बैठ चुके हैं अपने कंप्यूटर में, तो जाते हैं अपनी क्रिप्टो एक्सचेंज की वेबसाइट में। एक मिनट, ये गलत खुल गई है, आ, किधर गई? अरे बिल किस चीज़ का आ गया भाई? अनफेयर अटैक, सात सौ का बिल, ये कौन सा बिल आ गया भाई हमारा? पता नहीं कौन सा बिल आ गया। खैर कोई बात नहीं, क्रिप्टो करेंसी की वेबसाइट में जा चुके हैं और देखो भाई यहाँ पर हमारी जो माइनिंग है वो स्टार्ट हो चुकी है। बिटकॉइन अपने आप बढ़ते जा रहे हैं। फिलहाल अभी हमारी स्पीड तो बहुत ज़्यादा कम है, पाँच बिटकॉइन मेरे पास पहले से पड़े हुए हैं। तो अभी हमारा जो रेट चल रहा है वो चल रहा है छब्बीस हज़ार डॉलर। तो अभी मेरे पास यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा बिटकॉइन है और मेरे पास यहाँ पर ना इथीरियम भी है मेरे ख्याल से, कि खाली बिटकॉइन है मेरे पास। मेरे ख्याल से यहाँ पर मेरे पास खाली बिटकॉइन ही मैंने बाय कर रखे थे। उसके अलावा भाई मेरे पास यहाँ पर और कोई कॉइन नहीं है, तो चलो कोई बात नहीं, कम से कम मेरे पास यहाँ पर अभी पाँच बिटकॉइन है। और अगर आप इसका टोटल करोगे तो आपके पास यहाँ पर मेरे ख्याल से एक लाख से ऊपर का आपके पास पैसा होगा। तो मेरे पास अभी फ़िलहाल ना एक लाख डॉलर पड़े हुए, आप मानो ना मानो, ठीक है, इतने पैसे मेरे पास पड़े हुए और वो सब है हमारी क्रिप्टो करेंसी की वेबसाइट के अंदर। तो पैसा ही पैसा हमारे पास भाई, बहुत ज़्यादा अमीर है अभी हम, ठीक है। फिलहाल अभी मेरे पास यहाँ पर कैश तो नौ हज़ार पड़ा हुआ है, लेकिन मेरे पास एक लाख डॉलर भी पड़े हुए हैं क्रिप्टो करेंसी में। फिलहाल भाई बॉडीगार्ड भाई यहाँ पर मेरी दुकान का ध्यान रखियो भाई, अंदर लाखों का माल पड़ा हुआ है, चोरी बिल्कुल ही मत होने दियो, ठीक है। तो भाई यहाँ पर मेरे ख्याल से आज हमने काफ़ी ज़्यादा काम कर लिया है। सबसे ज़्यादा तो भाई हमने जो काम करा है वो करा है आर्केड मशीन को लेने के बाद बिटकॉइन लेने के लिए।
बिटकॉइन बहुत ज़रूरी है अमीर बनने के लिए। तो बिटकॉइन हमने बहुत ज़्यादा बाय तो नहीं करे, अभी कम बाय करें, लेकिन धीरे धीरे देखते जाना, इतने ज़्यादा बाय कर लेंगे कि किसी ने सोची भी ना होगी। और मेरे ख्याल से आज के लिए इतना काफ़ी है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो लाइक जरूर कर देना, कमेंट कर देना, शेयर कर देना दोस्तों के साथ। और जो लोग मेरी वीडियो को पहली बारी देख रहे हैं, सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को, बेल आइकन दबाना मत भूलना। मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए, बाय बाय।